Hello good morning friends, welcome back. कैसे हैं आप सब? तो यहाँ पे परी कर रही है कलर। तो मॉर्निंग में नहा धो कर के रेडी होने के बाद, नाश्ता पानी करने के बाद परी करती है थोड़ी सी स्टडी, जिसमें कि उसको कलर करना होता है। तो कोई भी एक रैंडम पेज मैं उसको दे देती हूँ और वो उसको कलर करती है। जैसे आज शेप का था तो उसको शेप दे दिया, बट हाँ ये मत सोचिएगा मैडम जी पढ़ती है आराम से बैठ के, बिल्कुल भी नहीं। देखो ज़रा सा किया और फिर मुझे पकड़ा दिया, मम्मा आप करो, आप बनाओ, मैंने बना लिया, हो गया। मैं कहा चलो ठीक है। तो थोड़ी सी हेल्प मैं कर देती हूँ उसकी। तो उसको कलर करना अच्छा लगता है, तो कुछ ना कुछ एक चीज़ को तो वो कलर करती ही है। और मैं अपनी कम्युनिटी टैब पे ज़रूर आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँगी। तो वो उसके टोटली ना मूड के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कैसे करेगी, क्या करेगी। तो आज मैडम को मैंने बोला था कि आप इनको कलर करो, ट्रेस करो और कलर करो, तो इससे बच्चे को शेप भी आ जाती है समझ में और उसको जो पेंसिल पकड़ने की हैबिट है वो भी हो जाती है। तो परी के तो टोटली मूड के ऊपर डिपेंड करता है। नीरव अपना हॉलीडे होमवर्क देख रहे हैं, उसको प्रोजेक्ट करने हैं, कुछ वीडियोस बनानी है। वही है ना, <laughs> हॉलीडे होमवर्क भी आजकल बिल्कुल डिफरेंट ही होने लग गए हैं। तो उसको हिंदी में मतलब ऑलमोस्ट हर सब्जेक्ट में उसको जो है प्रोजेक्ट मिले हैं जिसमें उनको वीडियो सबमिट करनी है, पीपीटी बनानी है और वीडियोस देनी है। तो वो वही कर रहा है, सर्च कर रहा है टॉपिक पे क्या करना है। तीन मिनट की वीडियो है और उस पर उसको मतलब बोलना है तीन मिनट तक नॉन स्टॉप। तो उसी के लिए इकट्ठे कर रहा है, थोड़ी सी उसकी हेल्प की है मैंने और परी यहाँ पे कर ही रही है। तो आजकल वही है, छोटे होते हैं बच्चे तो भी मतलब ऐसे होमवर्क देते हैं कि मम्मी पापा को ही करना पड़ता है, और बड़े होने के बाद भी। और थोड़ा सा आई थिंक है ना, ये बॉयज़ और गर्ल्स में फ़र्क रहता है शायद से। इस एज में अगर गर्ल होगी उसकी सेम क्लास की, अगर मैं किसी गर्ल की बात करूँ तो वो ज़्यादा एक होता है इंडिपेंडेंट होती है और बॉयज़ थोड़े से कम होते हैं। तो ये डिस्क्रिमिनेशन की बात नहीं है, मतलब एक नॉर्मल सी बात है ये, है ना, कि लड़कियाँ ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होती है, लड़के कम होते हैं, वही है। मतलब मेजोरिटी तो शायद उसी तरफ जाएगी। आप बताइएगा कि क्या कहना चाहेंगे आप इस बारे में। नीरव एट्थ क्लास में है, अगर आपकी डॉटर है तो आप बताइएगा कि वो कैसे रिएक्ट करते हैं। तो नीरव को तो बहुत मतलब आ, उसको ना बोलना पड़ता है कि स्टडी कर लो, ये करो, और उसको मतलब ये होता है कि मम्मा साथ में बैठे, मम्मा काम करवाए मेरा। और यहाँ पे मैं परी से पूछ रही हूँ कि कौन सी शेप है, कलर वगैरह तो उसको आ गए हैं, शेप वगैरह भी मैं इसको इंट्रोड्यूस कर रही हूँ। तो बस वो बना के दिखा रही है, ये नाम नहीं बता रही है कौन सा है। तो आ, मैंने इसको बताया है ट्रायंगल और ये हार्ट शेप। तो देखो यहाँ पे है उसका दिल, तो वही बता रही है ये वाली शेप है, <laughs> नाम नहीं ले रही है कौन सा है, बस हार्ट की तरफ इशारा कर दिया कि हार्ट है। और उसका हार्ट ना बिल्कुल बीचों बीच है। <laughs> हम उसको बोलेंगे इधर साइड में नहीं, साइड में नहीं, बिल्कुल बीच में है। और हाँ, परी थोड़ी सी रिस्पॉन्सिबल है, अपने उठा करके चीज़ें रख देगी और बड़ी अपनी केयर करती है अपनी चीज़ों की।
तो मैं तो दोनों के मतलब उसी बिहेवियर से बता रही हूँ। नीरव बहुत सिंसियर है, ये बात है, सिंसियर है, काफ़ी ओबीडियंट है, हर चीज़ है उसकी। बट स्टडी को लेकर के ना थोड़ा सा वो है उसका कि आ, उसको थोड़ा सा बोलना पड़ता है, प्रेशराइज़ करना पड़ता है। बट मैंने एक दो वीडियोस देखी थी जहाँ पे डॉटर है उनकी, वो सेम एज में है और वो काफ़ी रिस्पॉन्सिबल है। तो पहली बात तो मैं कंपेयर नहीं कर रही हूँ कि बच्चे को कंपेयर करना तो बहुत ही गलत बात होती है, बस जस्ट एक थॉट है ये, मतलब मुझे ऐसा लगता है। और सेम डे हम लोग शाम को वापस से आ गए थे दिल्ली और बहुत ही प्यारा सा ब्यूटीफुल सा व्यू था, क्योंकि बारिशें हो ही रही थी कई दिन से, तो बहुत ही प्यारा व्यू था, तो मैंने इसको रिकॉर्ड कर लिया। और साथ में ही सबसे फेवरेट <laughs> हमारा आज भी मतलब प्लेन को देखना बड़ा अच्छा लग रहा था, बहुत ही अच्छा था। देखो व्यू भी अच्छा है, नीचे भी काफ़ी मतलब जो पेड़ पौधे थे, ऊपर से प्लेन जा रहा है। तो शायद है ना बच्चों में इतना क्रेज़ नहीं है आजकल के बच्चों में, लेकिन हमें तो मतलब बचपन से ही था और आज भी है कि मतलब हाँ प्लेन है तो वो पता नहीं क्यों जाता ही नहीं है वो तो। चाहे आप उसमें बैठे हो चाहे कुछ भी किया हो, लेकिन मतलब उसको देखना वैसे ही अच्छा लगता है, मतलब मुझे तो लगता है। आपकी क्या राय है? <laughs> तो चलिए हम पहुंच गए हैं दिल्ली गाड़ी से <laughs> प्लेन से नहीं। और जिस दिन हम आए उसी दिन रात को भयंकर मतलब भयंकर वाला जो तूफ़ान है ना वो आया था और मैं डर गई थी। इस टाइम तक मैं जग रही थी, तो जैसे आवाज़ आई तो मैं बाहर निकली कि हुआ क्या है, मतलब इतनी तेज़ आवाज़ और मतलब साउंड सुनाती हूँ मैं आपको। तो इतनी भयंकर आवाज़ आ रही थी ना, मतलब डर लग रहा था मुझे। आ, हम ओले गए थे टूर पे एक बार और वो बिल्कुल पहाड़ के ऊपर सिर्फ एक ही होटल था हमारा। वहाँ पे हम होटल से निकल के थोड़ा सा दूर गए थे, वहाँ पे एक ऐसे चबूतरा सा बना रखा था वहाँ पर, और वहाँ पे इतनी तेज़ हवा आ रही थी ना, वो डर आज तक मेरे मतलब दिल में बैठा हुआ है। और सेम वही चीज़ यहाँ पर भी आ रही थी और इतनी भयंकर बिजली चमक रही थी और मतलब कैमरे में तो मैं क्या बोलूँ, कुछ रिकॉर्ड ही नहीं हो पाया है जितनी भयंकर थी, मतलब बुरा हाल था यार। और इस टाइम पे टाइम हुआ था सवा एक, पता नहीं क्यों मुझे वहाँ से आने के बाद नींद ही नहीं आई, तो मैं जग रही थी, अपना काम कर रही थी, काम क्या कर रही थी मतलब वीडियो देख रही थी, नींद नहीं आती तो मैं सोचा चलो चेकआउट कर लेती हूँ अपनी फेवरेट यूट्यूबर्स की वीडियोस। और परी और नीरव अंदर वाले रूम में सो हुए थे, दोनों आराम से सो रहे चैन की नींद। यहाँ पे शाफ्ट है तो उसकी खिड़की मैंने ओपन कर दी है और ये सारा सामान फैला हुआ है क्योंकि हम लोग आए थे, लेट हो गए थे आते आते, तो सब बस ऐसे ही रखा हुआ है। खाना वाना हम लोगों ने बस खाया और बाकी सब चीज़ों को ऐसे ही छोड़ दिया था। बर्तन वगैरह भी मैंने ऐसे ही छोड़ दिए थे, नहीं किए थे, मॉर्निंग में करूँगी क्योंकि आ कर के नहाना वहाना तो मतलब पता नहीं वो एक मतलब कंपलसरी हो ही जाता है।
तो बस खाना खाया और टाइम हो गया था और अब मैं सुन रही हूँ बैठ के अपनी मतलब वीडियोस देखूँगी आराम से। और बाहर फिर थोड़ी देर बाद ही बारिश स्टार्ट हो गई थी और बारिश और आंधी इतनी ज़ोर की थी ना कि मेरी हिम्मत नहीं हुई कि मैं दरवाज़ा खोल के बाहर चली जाऊँ। और शुक्र है मैंने उससे पहले सारे प्लांट्स जो ऊपर रखे हुए थे वो नीचे रख दिए थे। तो ये देखो कितने मतलब बूंदे भी इतने भारी भारी बूंदे हैं ना, और बिजली जो चमक रही थी और जो आवाज़ थी तो मैं हिम्मत ही नहीं हो पाई कि मैं दरवाज़ा खोल के बाहर जाऊँ बिल्कुल भी। तो मैंने इसलिए जो भी शूट करना था मैंने बस अंदर से ही किया। और ये पता होगा दिल्ली वालों को। आ, तो मैंने फिर बाद में सुबह जब पूछा तो ऊपर उन्होंने बोला यहाँ पे तो ऐसे ही हो रही है बारिश, जबकि गुड़गांव में बारिश हो रही थी लेकिन बहुत हल्की बारिश हो रही थी, मतलब दिन रात की बारिश थी, रुकी नहीं लेकिन बहुत हल्की। लेकिन इसको देख के तो बड़ा डर लगा। तो उन्होंने बोला ये तो कुछ भी नहीं था, इससे पहले जो बारिश हुई थी और तूफ़ान इससे भयंकर वाला आया था। मैं कहा चलो मैं तो शुक्र है गुड़गांव थी <laughs> बच गई। ये देखो मतलब देख के भी मतलब ऐसा लग रहा है ना, ये देखो मैं हिम्मत कैसे कर सकती हूँ यार बाहर जाने की, है ना, पूरा मतलब आसमान ऐसे हो रखा था। तो मैंने शूट अंदर से ही कर, ये देखो बताना डर लगा क्या नहीं लगा, किस किस को लगता है डर ऐसे बिजली चमकती है तो। और ये बिजली ना बिना आवाज़ वाली थी, सिर्फ चमक रही थी, आवाज़ नहीं थी, सिर्फ बिजली बिजली चमक रही थी, लेकिन ये ही इतनी भयंकर लग रही थी ना, ज़बरदस्त वाली। और चार बजने वाले थे तब तक जो बारिश है वो हो रही थी, ये देखिए। और मैं सोई नहीं थी तो बस बस मैं बैठ के फिर अपना जो है वो देखने लग गई थी अपनी वीडियोज़ ही। तो इस तूफ़ान ने तो सच में डरा ही दिया था रात को। और सुबह देखिए कितनी तेज़ धूप निकली हुई है ना, मतलब बिल्कुल <laughs> एकदम से कड़क वाली जो धूप होती है ना सुबह सुबह, वो निकली हुई है। और ये मेरे प्लांट्स तो देखने आई थी मैं, मेरे प्लांट्स को कितना क्या नुकसान हुआ क्या नहीं, तो ऑलमोस्ट मेरे सारे सही थे। और पता नहीं बारिश कैसे हुई कि ये वाला प्लांट देखो कोने में रखा है लेकिन फिर भी सूखा हुआ है, पता नहीं कैसे, मतलब इधर की भी बारिश थी लेकिन फिर भी ये सूखा हुआ है और ये वाला भी। तो ये देखो सारे ये सूखे हुए हैं, तो मैं इनको थोड़ा सा इधर रख दूँगी, इनको धूप लगा के, और वो सब जो है क्लीनिंग करनी है। और ये ऑलमोस्ट हमारे सारे ही सही है। ऊपर अनु को हम बोल के गए थे ना पानी वानी देने के लिए, तो उन्होंने अच्छे से पानी दिया था। और इनको मैंने अब थोड़ा धूप में रख दिया ऊपर, ताकि नीचे से जो है मैं क्लीनिंग कर लूँ। ठीक चल रहे हैं सारे, कोई नुकसान नहीं हुआ। तो इसलिए जब भी बाहर जाए तो किसी न किसी को ज़रूर बोल दो अपने प्लांट्स की केयर करने के लिए, अदरवाइज़ बेचारे ख़राब हो जाते हैं। तो प्लांट्स और पेट्स दोनों की मतलब यही प्रॉब्लम रहती है, उनको रखो तो सही घर में, लेकिन फिर आज जब आप कहीं जाते हो ना तो किसी न किसी को रिस्पॉन्सिबिलिटी देनी ही पड़ती है, अदरवाइज़ वो फिर ख़राब हो जाते हैं।
और ये वाला प्लांट भी काफ़ी अच्छा चल रहा है, लेकिन ये भी सूखा हुआ है, ये वाला भी सूखा हुआ है। <laughs> इतनी बारिशों के बाद भी ये सूखे ही है। अब इनको आ, मुझे पानी देना है इनके अंदर। तो एक बार सबको चेक कर लेती हूँ कि किसमें क्या रिक्वायरमेंट है, किस चीज़ की, कहाँ पे रखना है, और इनको क्लीन करके फिर अब आज इनको अंदर भी रखना है क्योंकि काफ़ी टाइम से बाहर है। तो ये सारे जो इस तरफ के प्लांट्स थे ऑलमोस्ट ये सारे ही सूखे हैं, तो इनको क्लीन करेंगे और पानी इनको दे के इनको अंदर शिफ्ट कर देंगे। तो एक दो मेरे जो तुलसा जी हैं वो मर गए हैं और जो मेरे स्नेक प्लांट थे वो भी सारे ख़राब हो गए हैं ऑलमोस्ट, पता नहीं क्या हुआ है। तो सबसे पहले तो काम स्टार्ट करें, सारा ठीक करना है। उससे पहले जो मशीन में लोड है वो लगा देती हूँ, क्योंकि दो से तीन बार तो आराम से ही लगने वाला है, क्योंकि सबके कपड़े हो रखे हैं, फिर सारी बेडशीट्स वगैरह है वो भी मुझे क्लीन करनी है। तो उसके लिए पहले एक बार मशीन में लगा देती हूँ एक लोड, और जो सर्फ है वो भी मेरा <laughs> ख़त्म हो गया, क्या करे, बट कोई नहीं, चलो कुछ तो करना पड़ेगा ना जुगाड़। तो ये वाला जो सर्फ है दूसरा, ये टाइड है जो मैं सिर्फ किचन के कपड़े वॉश करने के लिए करती हूँ, वो लगा रही हूँ मिक्स करके। और ये मशीन का हालत है ना बहुत ख़राब हो चुकी है, सिर्फ इस वजह से कि मुझे इसकी वीडियो बनानी है, क्लीनिंग वीडियो आप लोगों के लिए, और मैं इसको साफ़ नहीं कर पा रही हूँ। मतलब देखो क्या हाल हो रखा है, मतलब इसको देख के मेरे को खुद को शर्म आ रही है कि मेरे मशीन का क्या हाल हो रखा है। <laughs> सिर्फ एक वीडियो के चक्कर में बेचारे का नंबर नहीं आ पा रहा है। सोच रही हूँ जल्दी से कर लूँ, अदरवाइज़ तो फिर किसी दिन है ना ये मैं इरीटेट हो जाऊँगी और बिना वीडियो बनाए मैं इसको क्लीन कर दूँगी। मैं ट्राई करती हूँ फटाफट से इसकी वीडियो क्लीन वीडियो बनाने की। तो चलो इसी से काम आज चलाना पड़ा इस वाले सर्फ से। तो बाथरूम वाथरूम सब क्लीन करना है। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता क्या होती है मेरी, कहीं से भी आओ जाओ तो सफाई करनी पड़ती है। जो कीड़ा है ना वो बिना सफाई किए शांत होता ही नहीं है। तो आज पूरे घर की क्लीनिंग है।
और घर आते ही <laughs> सिलेंडर है वो भी ख़त्म हो गया था। तो यहाँ पे पाइपलाइन तो आ गई है बट अभी चालू नहीं हुआ है। इसी वजह से मैंने जो इंडक्शन है वो मंगवाया था कि किसी भी टाइम पे आपकी गैस ख़त्म हो जाती है तो ये तो एटलीस्ट काम आ जाए। तो मैं बना रही हूँ हर्बल टी विद मिल्क मतलब सारे सब जड़ी बूटियाँ डाल के जो चाय है वो बनाती हूँ और इसका टेस्ट सच में बहुत यम्मी आता है। पानी डाल के सारी चीज़ों को डाल दो और फिर आप उसमें उसको एक बॉयल दे के फिर अपनी चाय पत्ती डाल के चीनी डाल के बनाओ। तो बहुत ही टेस्टी एंड यम्मी जो चाय है ना वो बनती है। और हमने ऊपर वालों को भी इनवाइट कर लिया था तो सारे मिल के चाय पियेंगे क्योंकि काफ़ी टाइम से मिले नहीं हैं। तो चाय वगैरह भी हमारी हो गई है और मुझे आज पूरा दिन क्लीनिंग में जाने वाला है तो ब्रेकफास्ट बहुत ही सिंपल सा मैं बनाऊँगी। बनाना ओट्स स्मूदी बनाऊँगी अपने और विनोद के लिए। उससे पहले बच्चों को बनाना शेक बना के दे रही हूँ तो परी को तो सिंपल बनाना शेक बनाती हूँ, नीरव को प्रोटीन पाउडर मिक्स करके उसी में और बस ए, जैसे दो बनाना लिए, एक चम्मच प्रोटीन पाउडर और मिल्क डाल के और उसको ब्लेंड करके नीरव को दे देती हूँ। तो उसका तो जो बनाना शेक है वो सिंपल हो जाता है और परी का सिर्फ बनाना एंड जो है मिल्क बस इसी तरह से बनाती हूँ। और अपने और विनोद के लिए बनाना और स्मूदी बनाऊँगी जो कि काफ़ी फीलिंग होती है। बच्चों को इसके बाद उन्होंने आज एग मांगे हैं तो उनको एग बॉईल करके दूँगी। तो सुबह प्रोटीन रिच जो है ना खाना वो होना चाहिए। तो बनाना शेक के बाद अगर वो एग भी खाते हैं तो उनका पेट है जो फुल रहेगा और वो हेल्दी भी है। तो ये नीरव का तो हो गया है अपना रेडी। उसके बाद मैं अपने और विनोद के लिए है वो भी बना लेती हूँ। एंड लिटिल हैंडसम <laughs> मेरे लिटिल हैंडसम के लिए है ये। तो चलिए मैं इसकी एक बार रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। तो यहाँ पे मैं एक बनाना ले रही हूँ, उसके साथ मैं ओट्स भिगो रखे थे तो तीन चम्मच ओट्स लूँगी, हल्का सा रोस्ट करके उसको पंद्रह बीस मिनट के लिए ओट्स भिगो दिया था। साथ में चिया सीड्स भिगो दिए थे, फ्लैक्स सीड्स डाल लो, पम्पकिन सीड्स डालो, जो भी आपके पास आप वो डाल सकते हैं, बादाम डाल सकते हैं, काजू वगैरह कुछ भी आप जो भी अवेलेबल है आपके पास नट सीड्स जो है आप वो इसके अंदर डाल सकते हैं। और थोड़ा सा दूध डालूँगी, थोड़ा सा कोको पाउडर डालूँगी एंड जो है आपका जो रेडी हो जाएगा आपका बनाना ओट्स स्मूदी। बहुत ही फीलिंग है, आपके पेट को फुल रखती है और एनर्जी देती है, साथ में हेल्दी तो है ही। तो ये मेरी मोस्ट फेवरेट रेसिपी है। तो ये मैं बना लूँगी और इसको एंजॉय करेंगे और उसके बाद करना है मुझे दिन भर काम। और वीडियो इससे आगे की मैं शूट नहीं कर पाई क्योंकि जब बहुत सारा काम होता है और आप वीडियो बनाते हैं ना तो बहुत धीरे धीरे होता है वो काम, हो नहीं पाता। तो आज के लिए रियली सॉरी क्योंकि पूरा घर बिखरा पड़ा था एंड उसके साथ साथ मुझे खाने पीने का भी ध्यान रखना था, तो मैं आगे की वीडियो नहीं शूट कर पाई हूँ। बट किसी दिन ज़रूर आने वाले वीडियोस में क्लीनिंग वीडियोस मैं ज़रूर इंक्लूड करूँगी आप लोगों के लिए। तो मिस्टर कैट रेडी है जाने के लिए, तो <laughs> ये विनोद का हो गया है मिस्टर कैट रेडी।
उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो है जो आप लोगों को पसंद आई होगी और ये मेरा फेवरेट मग है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। Bye bye.